गड़ा मंडला का राज्य के बारे में जबलपूर के नजीक आप में से कर एक को यह मालूम है मुझे सुनने वालों में से कई सारी लोग वहां पर भी होंगे उसके आजू बाजू में रहते होंगे, बसें होंगे, देखें होंगे और वहां हम लोगों के आज भी जो है विरासत की रूप में किल्ले हैं वहां पर बहुत सारे बावडिया हैं वहां बहुत सारे तालाब आज भी दिखाए देते हैं हमारे गोण राजाओं ने महराजाओं ने जो वहां पर मंदिरों का स्थापन किया हुआ है एक बहुत तरीन स्थापत्यक अलाका जो नमुला नोगों ने पेश किया हुआ है उसके आज भी सबूत बहां पर आज हम लोगों को दिखाए देते हैं इस प्रकार की जो है संस्कृ पुथल ने हम लोगों की इतिहास को बुरी तरह से निचोड़ा और इस प्रकार से बदल डाला कि हम राजा से रंक कब बन गए हम लोगों को समझ में ही नहीं आज हम लोग जिस चीज के उपर में गर्व करते हैं कि हम लोगों के गरोशली इतिहास रहा है वो इसलिए कि समाज से भी ऐसे कई सारे लोग निकले हुए हैं जिन लोगों ने जो है अपने बलिदान से अपने और यशे हम लोगों के समाज का जो है मान सम्मान जो है बड़ा उच्चा किया हुआ है इस प्रकार का एक बहुत बड़ा इतिहास हम लोगों कर रहा हुआ है लेकिन आज की अवस स्थिट्यों में हमारा जो समाज है वो बुरी तरह से बिछड़ा हुआ हर छेत्र में आर्थिक समाजिक और संस्क्रूतिक दोर्दशा की बारे में हम में से हरकोई वेक्ति जानता है और इस प्रकार से अंध्यकार्म युग में हम लोग न रहकर भी हम लोग अंध्यकार्म युग में जी रहे हैं। क्योंकि हम लोगों को हमारे ही बारे में जानकारी कम है। और इसलिए सबसे पहले जब हम लोग इस चीज का बखान करते हैं। यहां आती चीजह वोई है। दुनिया का बहुत बड़ा हिस्सा इस प्रकार के संस्कृतियों के बारे में बात करता है। भारत का इध्यास का भी हम लोग प्रारंब करते हैं। तो हम लोग सिंदु घाटी से उसको समझते हैं। और हम लोग यह भी कहते हैं कि सिंदुगाटी संभेता हमारी थी। सवाल कई सारे उड़ते हैं सिंदुगाटी के समय में अगर हम लोग थे, उनका जो कौशल है, वो वैपार में बड़े कुशल थे, वो नाविक के रूप में समुत्रों के उपर में जाते थे, अंतर रास्ट यह संबंद उनके उस समय में बने हुए थे, और रोम के सामराज्य के साथ में उस समय में वैपार करते थे, और सिंदुगाटी के लोगों के बहुत सारे कौइंस भी सिक्के हुआ करते थे, जिसके माध्यम से वो लोग जो है लेंदेन किया करते थे, ना कि देशज वैपार तो वो कलाकारी, वो गुण, वो कवशल्य आज कहा है। हम लोगों के समधाय में वो क्यों नहीं दिखाई देता ह। समान उसी के समान में. फिर से अगर हमें यह बात कहूं कि मज्योगीन इतिहास में भी हम लोगों कि इसी प्रकार के गुंद थे हम लोगों के राजा थे राजाओं के महल थे महलों में हाती थे लोगों के पास मिधन था संपती थी हीरे थी मूती थी और यह गोंडवाना वैभव संपन था इतिहास में इस प्रकार का उथल पुथल तो मैं समझ सकता हूँ, लेकिन जो जेनेटिक टाइप के जो गुंधर्म हो सकते हैं, जो हमारे पुर्खों के पास में थे, वो हमारे साथ हस्तांतरित क्यों नहीं हुए होंगे? हो सकता है कि समय का बहुत बड़ा प्फेर है और शायद इसलिए जो है हम लोगों के गुन सुत्र बदल गए होंगे, लेकिन यहां बड़ी विडंबना होती है, जब हम मैं इतिहास पढ़ाता हूँ और पढ़ता हूँ तो मुझे यह समझ में आता है कि राज करने वाला हमारा जो समदा है वो अलग है और सामान्य जंदा जिसको हम लोग कहते हैं वो पिलकुल अलग है जिसको हम लोग इतिहास समझते हैं वो हमारी सांस्कृतिक धरोहर है हमारा जीने का तरीका है हमारे सामाजिक सांस्कृतिक जो ही मुल्य है हमारी और बहुत सारी जो है जैसे कि संस्कुति कभी नस्ट नहीं होती, सभ्यता हो सकती है. यह दो शब्दों में बहुत बड़ा फासला है. सभ्यता, सभ्यता जो है वो भौतिक विकास को हम लोग कहते हैं. और जो नैतिक विकास जो होता है, उसको हम लोग संस्कुति कहते हैं. तो हम लोगों की नैतिकता इतनी स साथ में जड़ा हुआ है और इसलिए वो जाता नहीं है भावतिक सांस्कूति महल गिर सकता है कीला गीर सकता है राजपाड जा सकता है आपकी चीजे खराब हो सकती है यह भावतिक मिकास का मापदंड हम लों कहए सकते हैं और इसलिए सब्वेतां नस्थ हुई है चाहे सिंदु घाटी की सब्विता हो मायान सब्विता हो मेसापटामिया की सब्विता हो बेबिलॉन की सब्विता हो चाइनी सब्विता हो इस प्रकार की जो भी सब्विता दुनिया में किसी समय में जो गौर्मनित्थी वो आज हमको नहीं दिखाई देते और इसलिए जब हम लोग इस प्रकार के संस्कुतियों के बारे में बढ़ते हैं तो वो बात तो मेरे समझ में आती है लेकिन ये बात आज तक मुझे समझ में नहीं आए कि हम लोग जो है दोनों को एक साथ नहीं रख सकते हमारी इतिहास का एक अलग पहलू है और सामान्य जनों का एक अलग वर्ग हम लोग लेख सकते हैं क्योंकि दोनों का जीने का तरीका बिलकुल अलग है राज्यकरताओं का जीने का तरीका बिलकुल भी समान नहीं है हमारे अन्य लोगों के साथ में और इसलिए हम लोग जो क राजगोंडों की अलग ही सांस्कृतिया है जो हमको समझ में आना बहुत जरूरी है। तो क्या हम लोग यह कह सकते हैं कि यह राजगोंडों ने जो कुछ भी नए प्रकार की जो पद्दतिया विक्सित की वो हम लोगों से बिल्कुल भी जुड़े नहीं थे। नहीं हम लोग ऐसा नहीं कह सकते हैं समय के साथ उन लोगों ने जो बतलाव अपने आपके अंदर में किया एक सामान्य जन्द से वो सब्तादिश बने और इस गोंडवाना के उपर में उन लोगों ने कई सालू तक राज्य चुकिया और उन्हीं के छाया और छट्र में रहकर हम लोगों ने हमारी संस्कृति विक्सित की अगर वही नहीं होते तो हम लोगों की संस्कृति कहां होते हमारे रक्षक ही नहीं होते तो हम लोगों का अस्तित्व क्या होता और इसलिए हम लोगों को इस चीज को समझना पड़ेगा कि वो चाहे जैसे भी रही होंगे लेकिन सामै जण उस समय में सुखी था सामने जन उस समय में ज कि शन्ति प्रिय जिवंजी रहा था उसके पीचे में जो सबसे बड़ी दाकत तिस समय में थी वह हम लोगों के पुर्खे जो राजी और महाराजीम थे इसलिए बोड़ाना के बारे में हम लोग thoughा जिसे फढ़ते आंग्रे जो ने जो उसको नाम दिया हुआ ब्गॉकंट के बारे में बहुत सारी theoryze हम लोग पढ़ते हैं वो इकपोगisches the yogalPoint प्रुथवी का एक आकार था वो किस प्रकार से बदला और वो ड्रिप्ट हो गया और एक दुसरे से तुकड़े जो है दूर चले गए इस प्रकार की थेरी जो है वो स्वेश नाम का 1860 के तरफ में कहीं एक व्यक्ति ने रखा हुआ है लेकिन क्या वही थेरी जो है बहुत जो है गौंडवाना के लिए जो है वो साबित करती है कि यह गौंडवाना लैंड था गौंडवाना लैंड का जो उन्होंने नाम कवले किया हुआ है वो बहुत अभी अभी का है बहुत प्राचीन नहीं है लेकिन उस खंड के बारे में ज अब भी था चब यह लैंड बना हुआ था और हम लोग बाद में बट गए खंडो के रूप में चाहे आफरीका खंडो एश्या खंडो यह अस्ट्रिया रूप बट गए हो सकते हैं इसलिए इस प्रकार का जो एक खंड था उसको बाद में अंग्रेजों ने जो नाम दिया हु इस छेतर को नोगों ने बनाया इस छेतर को नोदे वई भशाली बनाया गंप्र इसलिए वो नाम भी उन्हीं के तरफ से आथी है यह इनकी यह गोनoria लोगों की पहचान इसी राज्यकरदाओं के कारण में Barbara इस प्रेकार का जो पहला राज्य जो हमारे इस मध्यभारत में था जिसके बारे में आपको मालूम है और वह है गड़ा मन्डला इस गड़ा मन्डला को ही सबसे पहले जो है वो gonna ाów कटंगा कहते थे गड़ा कटंगा कहते थे कि गड़ा नाम के छेत्र में सबसे पहले राजधानी का निर्बान होना और आशिछडी बढ़ती चली गई और बढ़ती जन्हें संख्या के जैसे हुआ है गड़ा मंडला में उसने वहां राजधानी जो है तो वह गड़ा से लगभग 19 किलो मीटर दूर रामनगर में लेकिए और उसके बाद में इस गड़ा कटंगा का नाम जो है गड़ा मंडला के रूप में हो गए तो इस प्रेकार का इतियास जो है हम लोगों को इसके बारे में मिलता है गड़ा मंडला के बारे में गड़ा मंडला में जो राजा थे प्राचीनता बहुत पुरानी है इनके प्राचीनता इस प्रेकार से बताई जाती कि जो विस्तार है उनका उसी से हमको समझ में आता है कि गड़ा मंडला का सामराज्य कितना बड़ा रहा वहाँ बाला घाट। ऐसे बहुत सारी जिलों का समाविश उसमें होता था। पन्हाजिल्ले का कुछ हिस्षा रख्षिनी हिस्षा उसमें था। सागर जिल्ए का बीनानदी का पूर्व इससमें आता था। बिलासपूर जिले में पच्छी मेस्तित परतापकट पंडरिया की जमीनदारी उसके अंदर में आती थी, होशंगाबाद जिले का भी तवा नदी के पुर्व का भुभाग उसमें आता था, और इधर हमारे विधर्बका जो है अंडारा जिले का उत्तरी अर्दाश जो है उस का सामराज्य में आता था, और इसलिए गड़ा मंडला सामराज्य जो है वो सरिफ जबलपूर और उसके आजू-बाजू के परिवाह करिवेश के साथ में नहीं चुड़ा हुआ था, यह चोड़ाई में और लंबाई में बहुत बड़ा सामराज्य था, कहा जाता है कि उस उन राजाओं की जो सुची दी गई है इतिहास में बड़ी लंबी है और इस लंबी जो है इस प्रकार का जो सामराज्य रहा है उसका जो संस्थापक था उसको यादो राए तेरा सो सत्तर के करीब उनका उत्भव हुआ इस प्रकार का बोला जाता है उन्हीं को जो है याद मंड के इतिहास का जिसमें बहुत सारे आए जिसे की गोरक्षदास है शंग्राम साहा दलपति शाहा धल्पति शाहा कहीं पत्नी विरंगण दुरंगावती जी थी और उनके पुत्र जो है वीर्णारायन थे शीवराफ शार उसके बाद में तो बहुत प्रकार की जो वन्शावली हम लोग देखते हैं इन लोगों ने कई लंबे समय तक बारा सो या तेरा सो विश्वी तेरवी सदी में अगर उन उने राज्व किया वह ऐसा बोला जाता है तो वो तो एक श्रूंख था विकास का सबसे उच्चांक वाला जमय जिसको हम लोग कह सकते हैं का ऐसा समय जहां पर राज्व की रूप में वह प्रस्ता-पित हो चुके थे उसको हम लोग यहां पर गिंती मिलाते हैं लेकिन उस प्रकार के विकास के अवस्था में आने से पहले उन लोगों ने जो कुछ भी संगर्शक किया होगा उसके बारे में हम लोगों के पास में जानकारी नहीं है और इसलिए महाज हम लोग उनको 200-300 साल उन लोगों ने राज किया ऐसा नहीं कह सकते उससे पहले उन लोगों ने जो कुछ भी संगर्शक किया होगा वो भी एक बहुत बड़ी बात हो जाती है और इसलिए कहा जाता है कि गड़ा मंडला में जो है अब उसको अलग अलग नाम से गोड़ समुदाई के जो है मडावी मरावी मंडावी इस परकार के नामों से जो है उनको जाना जाता है यह हम लोगों के गोत्र का एक जो है गोत्र है और जिसकी सत्ता जो है गड़ामंडला का जो सामराज्य है वो कई वर्षों तक तो स्वतंत्र था जैसे लगभग 84 साल नहीं 08-6 साल के करीब में उनकी उपर में किसी प्रकार कप्या किसी भी वेक्टि की किसी पिल्कुल आ जा था लेकिन 1564 के बाद में धीरे धीरे जो है वो मनसपदारियों के अधीन आ गया लेकिन वह भी एक प्रकार के गोंडवाना के अंतरगत भागों में नियंतरण करना मुगलों के लिए भी बिल्कुल आसान नहीं था और इसलिए उन लोगों ने पूरी तरसे गोंडवाना को पराजित म करते हुए उन लोगों यहां पर जोए अपनी वर्चस्वा बनाय रखी इस प्रकार का हम देखते हैं तो यही वो गड़ा-मडला का जिसने सबसे पहले जो है यहां पर एक गॉंड-साशन-ःति का विकास किया और इस गॉंड-साशन अशन-ःति का विकास करते हुए उन लोगों ने कुछ कौपी भी की है, exactly, साशन चलानी की जो नीतिया है, उन लोगोंने सुल्तानों से पड़ी है, उन लोगोंने मुगलों से पड़ी हुई है, और वहाँ जिस प्रकार के दर्बारी हुआ करते थे, उसी प्रकार की दर्बारी, इन लोगोंने अपने राज्यों में रखे हुए है, वहाँ जिस प्रकार की मनसबदारी हुआ करते थी, उसी प्रकार की जागिरदारी, उसी प्रकार की जमीनदारी, इन लोगोंने कड़ा मंडला के छेत्र में भी प्रस्ता किते हुए हैं। तो हमारे साशन प्रणाली जो है ये कई लोगों को समझ में नहीं आता इतिहास कारों को ये बात हजमी नहीं होती जो कि मुगलों के सामराज्य को जब हम लोग पढ़ते हैं तो वहां इरानी तुरानी पतानी अफगानी ऐसे अलग-अलग प्रकार के मनसबदार सरदार हम पढ़ता था उन लोगों को पध देना पढ़ता था वहदा देना पढ़ता था उन लोगों को जो वेतन देना पढ़ता था जागिरे देनी पढ़ती थी हमारे यहां ऐसा बिल्कुल भी नहीं था गड़ा मंडला के साशन में जितने भी किलेदार हुआ करते थे जितने भी ये राज सत्ता के करीबी और रिष्टेदार हुआ करते थे, जिनको पेमिंट्स देनी की जवरत नहीं पड़ते थे. यहाँ एक विश्वास हुआ करता था, कि जब राजा बोलेगा संकट के समय रहेगा और उसको मदद करनी की जवरत पड़ी, तो दौण कर जमीदार और उनके जो वतंदार लोग है, वो आ सकते थे, और उसके लिए उन लोग उनको कुछ अलग से पेमिंट करने की जवरत नहीं पड़ते थे. और इसलिए हम लोगों के आप लिखा पड़ी करनी की जवरत नहीं पड़ते थे. लेकिन अगर किसी ने बुलाया संकट के समय में, तो ऐसे समय में जागिबदार, जमीरदार जो है, अपना सब कुछ छोड़ कर राजा के बचाव के लिए युद्ध में आ जाते थे. इस प्रकार के गोंड़ी साशन पत्तती घड़ा मंदला के राजाओं ने विक्सित के थे. और इस प्रकार का बहुत बड़ा योगदान हम लोगों को दिखाए देता है इनका, जिसमें बुगलों की अधिनता इन्होंने पूरी तरस्य स्विकार नहीं की थी. बहुत नॉमि और जादा उननसे would का कोई सोशन उन्होंने नहीं किया, उन्होंने नामात्र कर रखा जिसके कारण प्रजा उस संमय की धी कुभने प्रजाने कभी आज तो गोंडवाना को लूटने वाले, खसोटने वाले, कई सारी लोग दिखाई देंगे, लेकिन एक वो समय था, गोंडवाना में जो गोंड राजा लोग जो राज्य कर रहे थे, उनके समय में सुरक्षित रास्ट्रो निर्मान हो चुका था, लोगों का विश्वास अप मतलब क्या होता है, क्या आप में से कई सारे लोग जानते होंगे, मुझे मालूम नहीं कि एतिहासिक दृष्टि कौन से, अगर हम लोग इस शब्द को पढ़ते हैं, तो उसका मतलब होता है कि, sacrifice to the, service to nation, service to raja, service to गोंडवाना, तो उस समय में सेवा किसका करेंगे, राजा क ही करेंगे, समुदाय, लेकिन आजकल हम लोग उसका उप्योग जो है, समुदाय की सेवा के रूप में करते हैं, जो कि आज हम लोगों के राजपाट नहीं है, और इसलिए, जैसेवा, इस प्रकार का हम लोग जो बात करते हैं, तो उसके पीछे में इतिहासिक दूष्टि क हम लोगों के बीच में प्रचलित है, इतिहासे यह वड़ाते, जै जोहार इस प्रकार का शब्द का प्रयोग हम लोग करते हैं, जै जोहार का मतलब बलिदान की बात हम लोग कर रहे हैं, हमारे पुर्खों ने पर्टिकुलरली चवरागड में जो कुछ भी हुआ था, आप आपका बलिदान उन लोगों ने कर दिया था, उस बलिदान को याद करने के लिए हम लोग उस शब्द का इस्तेमाल आज भी आदान प्रदान करते हैं, प्रणाम करने के लिए करते हैं, सिवा जोहार बोलते हैं हम लोग, इसका मतलब क्या होता है, इस प्रकार के शब्दों के अंदर में चाहें चांदागाड में हो घड़ामंडला में हो घेरला में हो देवगण में हो याए जो चित्र दिखाई देता है प्रवेश्टवार के उपर में या उसके left and right में कहीं ने कहीं हमको दिखाई देता है कि हाथी की उपर में जो है शेर बैठा हुआ है शेर खड़ा है इस प्रकार का इसका क्या मतलब होता है उसके कही सारे मतलब जो है लोग निकालते हैं एतिहास कि शेर टोटेम वालों ने जो है हाथी टोटेम वालों को पराजित किया होगा इसलिए इस प्रकार का चित्र जो है वह अंकित किया गया ऐसा कुछ लोगों का कहना है कुछ लोग कहते हैं कि वह वैसा नहीं है मध्य भारत का एक बहुत बल्शाही जो रज्य था उसको शेर जै और गड़ा मंडला की राजाओं ने जो सिक्के उस समय में चलाए थे चांदी के सिक्के तामे के सिक्के उन्हें उन्होंने जो अंकित किया हुआ है उसमें वो दिखा दे कि सेर्ज का जो है पंजा उपर में उठा हुआ है तो जिसका मतलब क्या होता है कि वो एक बलशाही ता इस्तिमाल किया गया हुआ है। आज मैं आप लोगों के सामने में यह नहीं बता पाऊंगा कि उसका सही मतलब क्या है। उसके अलग-अलग मतलब हो सकते हैं। कुछ लोग ये भी कहते है कि हाथी जो है वो शाकाहरी है और शाकाहरी को नियंत्रिद करने के लिए मासाहरी जो है प्रतिनी दित्व करने वाला प्रानी की रूप में हाथी है और उसका नियंत्रिद करने के लिए मासाहरी शेर का इस्तिमाद किया होगा ऐसे कई सारे अंगल स इतिहास में, जब हम लोग इसे पढ़ते हैं, तो हमको यह समझ में आता है कि इसके क्या-к्या मतलब हो सकते हैं. लेकिन इतिहास में तत्यों के कमी के कारण या सबूतों के कमी के कारण, किसी निर्णायक बात पर आना बड़ा कठिन होता है और इसलिए जब हम लोग ये गड़ा मंडला का इध्यासर पर रहे थे तो इसमें उन लोगों की उपलब्दिया बहुत सारे हम लोगों को दिखाए देती है गड़ा मंडला के राजाओं के एक सबसे बड़ी उपलब्दी ये भी रही है कि इन लोगों का स्थापत्य जो है ना वो हिंदू है ना वो मुसलिम है एक अलग प्रकार का स्थापत्यकला उन लोगों ने प्रदर्शित किया हुआ है हहा यसलिए गोंड राजवण्षों के द्वारा बनाएगा कि यह किसी और से मिलते ही नहीं है ना वो हिंदू स्थापत्यकला के हिसाब से हैं ना मुसलमान स्थापत्यकला के दौरा है इसलिए गोंड स्थापत्यकला एक अपनी अलग अलग भुमिका जो है दर्शातु ही हम लोगों को दिखाई देता है। गोंड राजवन्षों ने केवल किले और इसी के माध्यम से मध्वरों के माध्यम से अपनी स्थापत्यकला नहीं दिखाई। आप मैंसे कई लोगों ने देखा होगा कि जिस जिस छेत्र में गोंडों के सामराज जर रहे हैं वहाँ पर सेखड़ों तलाव आज भी दिखाई देते हैं। बावडिया दिखाई देते हैं, क्वे दिखाई देते हैं, मंदिर दिखाई देते हैं, भवन दिखाई देते हैं, और यह चीक चीक कर जो है गोंडवानकी इतिहास को बखान करते हैं। कमी शायद हमारे जैसे ही लोगों में रही है कि हम लोग उनके शहिली को समझ नहीं पाए उनके इस प्रकार के तालाब और बावडिया खोदने के तीछे में, उनका क्या मकसद था, वो हम लोग समझ नहीं पाए, और इसलिए सही तरीके से हम लोग उनको लिख नहीं पाए, बावडिया कुछ इस प्रकार से बनाए जाती थी, कि वो स्रिप इंसानों के लिए नहीं हो हुए थे, इंसानों का ही स्रीक उन लोगों ने विचार नहीं किया हुआ था, तो वो जानोरों का भी विचार उन लोगों ने उस समय में रखा हुआ था, ऐसे कई सारे उखलब दिया गड़ा मडला के राजाओं के उस समय में रही है, गड़ा मडलाओं के सबसे बड़ी ज बाद में किसी और के राज्य के ऊपर भी नजर उठाकर भी वो नहीं देखते थे और इसलिए हम लोगों के यहां पर जो है गोंडवाना कई वर्षों तक जो एक शांत रहा हुआ है एक समृद्ध रहा हुआ है गौरोशाली रहा हुआ इसके पीछे में यही कारण हम लोग कह सकते हैं जो कि अगर यहां पर जो है अगर लोग यहां पर उनके यह प्रकार की युगदान को तो सच में वह हम लोगों के लिए आज भी गौरोशाली है हां लेकिन यह बात जरूर है कि जैसे हम लोग कहते कि हमारी चो एक मूलदारा की जो संस्क्रुति है उससे यह लोग अलग थे इन लोगोंने मंदिरों का निरमान कर वाय इन लोगोंने व्यशनों समाज का या फिर बॉड शमाज का या फिर जो भी यू भी धर्म धर्म उस समय में प्रस्च wyp sekarang पलिंग उनक्व अश्रेबी रक्षा किआ हुआ है तो यहां पर हम लोगों को थोड़ा जो है यह लगता है कि एक अलग प्रकार के लाइन पर जो है अमारे राजा महाराजा चले के लेकिन वो उस समय की जरुत थी जैसे शिवाजी महाराज का जब तक राज्यभिशेक नहीं हुआ था तब तक उनको राजा मानने के लिए प्रजा तयार नहीं थी और इसलिए उस समय में जो जिस प्रकार की विवस्था थी जिस विवस्था के हम लोग बात कर रहे हैं बारवी सदी तेरवी सदी चौधावी उस समय में तो धर्मग्रंथों का ही बोलबला था उस समय में सामाजिक विवस्था जो थी जिसमें यह कहा जाता था कि ब्राह्मन को सा काम करने वाला है चत्रिय क्या करने वाला है वैश्य क्या करने वाला है और शुद्र क्या करेगा तो समाज की यह जो वर्ग है यह बटे मुख्यदारा जो कहा जाता है उसके तरफ में अगर आकरचित हुए होंगे तो वो समय की मान थे और इसलिए बाद के समय में भी हम लोग जब देखते हैं तो राजाओं ने जो है अपना धर्म परिवर्तन किया हुआ को दिखाए देता है इसको देवगड का इतिहास को हम लोग जब पढ़ेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा कि वहां किस प्रकार का धर्म परिवर्तन हुआ है वहां के राजाओं ने तो मुस्लिम धर्म स्विकार कर लिया था बक्त बुलंद का नाम आप लोगों नहीं सुना ह होगा उनका बहुत बड़ा योगदान है नाकपुर शहर जिसको हम लोग आज मध्य भारत का बहुत बड़ा विक्सी शहर के रूप में जानते हैं जहां मैं बसता हूं उस शहर में वह शहर को जिसने बनाया वह बक्त बुलंद नाम सुनकर ऐसा नहीं लगता कि वह आधिव झाल